और भारत का 70 साल का लंबा इंतिजार आखिर कार शनिवार को खतम हो गया नामीबिया से आए आठ चीतों ने भारत की सरजमी पर अपना पहला कदम रखा कुनो नेशनल पार्क में परधान मंत्री नरेंदर मोदी ने बॉक्स खोल कर चीतों को क्वारंटीन बाड़े में छोड़ा हारेना के मुख्या मंत्री मुन हुरलाल ने पीम मोदी की स्पहल की सराना की है वहीं अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी ने चीते भेजने के लिए नामीबिया का आभार जताया है पीएम मोधी ने चीता मित्रों से कहा कि कुणो नैशनल पार्क में चीता जब फिर से दोड़ेगा तो यहां बायो डावर्सिटी बढ़ेगी और यहां विकास की संभावनाई भी जनम लेंगी और रोजगार के अवसर बढ़ेंगी इस मोगे पर प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी ने लोगों से अभी धहरे रखने और चीतों को देखने के लिए नहीं आने की अपील की है पीएम मोधी ने कहा कि यह चीते महमान बनकर आए हैं और इस शेतर से अंजान हैं कुनो नेशनल पार्क को यह चीते अपना घर बना पाएं इसके लिए उनको सहयोग देना है बतादे की शनिवार सुबह साथ बचकर पचपन मिनट पर नामीबिया से स्पेशल चार्टेट कारगो आठ चीतों को भारत लेकर आया 24 लोगों की टीम के साथ चीते ग्वालिर एबेस पर उत्रे नामीबिया से इन चीतों को लकडी से बने खास तरहें के पिंजरे में लाया गया ग्वालिर एबेस से चीनूक हेलिकॉप्टर के जरिये चीतों को कुनो नैशनल पार्क में लाया गया मैं हमारे मित्र देश नामीबिया और वहां की सरकार का भी धन्यवाद करता हूँ जिनके सहीयोग से दसकों बाद चीते भारत की धर्ती पर वापस लोटे हैं मुझे विश्वास हैं ये चीते न केवल प्रकृती के परती हमारी जिम्मेदारियों का बोद कराएंगे भलकि हमारे मानविय मुल्यों और परंपराओं से भी अवगत कराएंगे साथियों जब हम अपनी जड़ों से दूर होते हैं तो बहुत कुछ खो बैठते हैं इसलिए ही आजहादी के इस अमरित काल में हमने अपनी विरासत पर गर्व और गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती जैसे पंच प्राणों के महत्व को दोहराया है पिछली सदियों में हमने वो समय भी देखा है जब प्रकृती के दोहन को शक्ती प्रदर्शन और आधुनिकता का प्रतीक मान लिया गया था 1947 में जब देश में केवल आखरे तीन चीते बचे थे तो उनका भी साल के जंगलों में निश्ठूरता वा गैज जिम्यदारी से शिकार कर लिया गया प्रकृत्स